Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि मैंने एक सीरीज़ स्टार्ट कर रखी है जिसमें कि मैंने आपको बोला हुआ है कि सारे बैंकों के SETTLEMENT LETTER मैं आपको अपने चैनल पे दिखाऊंगा और एनएमसी लेटर किस तरह के होते हैं वो भी दिखाऊंगा। तो उसी सीरीज़ से जुड़ा हुआ दोस्तों एक और Video हम लोग अभी अपने चैनल पर लेके आए हैं जिसमें कि हम आपको बताएंगे कि dhani loan, dhani personal loan या फिर Indiabulls लोन अगर है आपका तो उसका SETTLEMENT LETTER किस तरह का होता है। तो दोस्तों आज की Video हम लोग वही बातें करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों Video स्टार्ट करते हैं। दोस्तों Video स्टार्ट करने से पहले बोलना चाहूँगा, चैनल पर नया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें और दोस्तों Video को like और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना जरूर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हेल्प हो सके और किसी को फेक लेटर ना मिल सके या फिर कोई ऐसा ना बंदा फंस जाए जो कि पैसा भी दे दे और उसको फेक लेटर दे दी जाए और बाद में उसका पैसा भी वेस्ट हो जाए। तो चलिए
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
दोस्तों Video शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सब आ, पहली बात मैं आपको इन्फॉर्मेशन के लिए चीज़ क्लियर कर दूं कि काफ़ी लोग कंफ्यूज जाएंगे, sir Dhani loan Indiabulls loan ये क्या कंफ्यूजन है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको मैं बता देता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर कि इन, जो Indiabulls वाले थे पहले वही उन्होंने ही अप-, अपने न-, नाम को रीनेम कर लिया बेसिकली और अब वो धनी, अ, सर्विसेज के नाम से अपनी सर्विसेज देते हैं बेसिकली। बट जो SETTLEMENT LETTER देते हैं वो लोग, जैसे कि आपका ध-, dhani loan है आपका या फिर आपका प्रीवियस Indiabulls का लोन चल रहा है, तो SETTLEMENT LETTER आपको जो मिलता है वो आपको Indiabulls के नाम से ही मिलता है। तो वही लेटर आपके स्क्रीन पर अभी दिख जाएगा दोस्तों। तो
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
वही दोस्तों मैं भी अभी, अभी, अभी आपको दिखाने वाला हूँ। चलिए दोस्तों Video स्टार्ट करते हैं। आपके सामने दोस्तों अभी dhani loan का SETTLEMENT LETTER सामने आ चुका है। सबसे पहले आप देख सकते हैं रेफरेंस दिया हुआ है यहाँ पे। यहाँ पर नोट करने वाली बात यह है कि इनके रेफरेंस लेटर में बेसिकली दो चीज़ें ध्यान देने वाली बात है कि इनके SETTLEMENT LETTER में रेफरेंस नंबर नहीं मेंशन होता है, जो कि आप अभी इस लेटर में भी देख सकते हैं। और सेकेंडरी, ये लोग आपको जो SETTLEMENT LETTER देते हैं नॉर्मली आपको ईमेल पे नहीं मिलता है, ये लोग आपको ऑफिस में बुला के और हार्ड कॉपी ही प्रोवाइड करते हैं। ये इनका कुछ प्रोसेस है या फिर इनका जो भी तरीका है काम करने का, तो ये है दोस्तों इसमें। तो इसके लिए आप, इसके लिए आप कभी भी कंफ्यूज ना होए कि सर मुझे इस तरीके से नहीं दिया जा रहा है, तो होता है इनके साथ दोस्तों, ये लोग हार्ड कॉपी ही देते हैं। तो जैसा कि आप ये मैसेज देख सकते हैं कि दोस्तों ये मेरे ही एक, अ, सब्सक्राइबर है, उन्होंने मुझे लेटर शेयर किया जो कि रिसेंट का ही लेटर है, 17 तारीख का लेटर है, जो उन्होंने होम ऑफिस में जाके उनसे होम विजिट, अ, मतलब उनके ऑफिस में विजिट करके उनसे हार्ड कॉपी ली है इसकी, वो मैं आपके अभी सामने शो कर रहा हूँ, पूरा पूरा पढ़ के बताता हूँ। Reference, uh, full and final settlement of your dhani loan account, dhani loan का SETTLEMENT LETTER का ही आपको मिला है बेसिकली। यहाँ पे उनका लोन अकाउंट नंबर जो कि मैंने हाइड कर दिया पूरी ड्यू टू प्राइवेसी। डियर के आगे उनका नाम लिखा हुआ है। As discuss with our representative the total amount including principal amount, pending EMI, interest on termination, closure charges, overdue charges and bouncing charges in respect of your loan account, loan account to be rupees 21,968। मतलब यहाँ पे इस लाइन में ये बताया गया है कि जब ये कस्टमर्स, जिस दिन ये कस्टमर का लोन अकाउंट क्लोज किया गया उस वक्त उनके सारे चार्जेस मिला के, जिसमें उनका प्रिंसिपल लोन अकाउंट जितना था, पेंडिंग ईएमआई अगर उनको उन्होंने कुछ नहीं दी तो वो, इंटरेस्ट ऑन टर्मिनेशन मतलब लोन जो उनका टर्मिनेट किया जा रहा है उस वक्त उस पर कितना इंटरेस्ट लगा, जो लोन क्लोज किया जा रहा है उसके जो चार्जेस थे, लोन पे जो ओवरड्यू चार्जेस थे, लोन पे जो बाउंसिंग चार्जेस थे, वो सारे चार्जेस उनके लोन अकाउंट पे जोड़ने के बाद उनके हो रहे थे इक्कीस हज़ार नौ सौ अड़सठ रुपये। ये यहाँ पे लिखा गया। उसके बाद आगे पढ़ लेते हैं। We agree to settle for an amount of six thousand as full and final settlement of the dues against your loan account, और जिसपे कि ये लोग छः हज़ार रुपये पे सेटलमेंट करने को एग्री हो गए हैं। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, ये वो, ये जो कस्टमर है इन्होंने हमसे कंसल्टेशन लिया था, जिसमें मैंने उनको टिप्स बताए थे, इन्होंने वीडियोस भी देखी थी और टिप्स को फॉलो किया था, तो उसकी, उसका भी इनको फ़ायदा मिला है। मैं यहाँ ये बिल्कुल नहीं बोलूँ कि सब कुछ हमने बताया था, कुछ इन्होंने खुद की मेहनत है, ऑब्वियसली होती है, बट इन्होंने टिप्स लिए थे, उसको फॉलो भी किया है। तो ये चीज़ वही बताई है कि इनका जो सेटलमेंट का अमाउंट है दोस्तों आप देख सकते हैं इक्कीस हज़ार नौ सौ अड़सठ रुपये, लगभग बाईस हज़ार रुपये का सेटलमेंट का अमाउंट था इनका at the time of closing, जो कि सेटलमेंट हुआ है इनका बेसिकली सिक्स थाउजेंड जो कि इनको ऑफर किया गया है।
सही खेल गया बेंच।
Be advised that the settlement amount six thousand, the payment schedule of the agreed settlement amount to be as follow. मतलब ये जो अमाउंट था इन्होंने सिक्स थाउजेंड रुपीज़ पे किया है, जिसमें ड्यू डेट दिखी ली गई है, क्योंकि ये वन सिंगल शॉट में सेटलमेंट हुआ है, तो इसमें आपका डेट दिया हुआ है सेवनटीन ऑफ जन ट्वेंटी टू। मोड था इनका कैश का या फिर आईएमपीएस का, तो जो कि कस्टमर ने जहाँ पर हार्ड कॉपी जहाँ से ली है ऑफिस में जाके उनसे ही ये लेटर लिया है, उनको हार्ड कैश दे दिया गया है। The settlement amount shall be paid in full, ये मोड बताइए किस तरीके से उनको पेमेंट करना है। इसके बाद साफ साफ पढ़ लिया है, in case that amount is not paid by the due date mention above, above और is dishonoured for any reason, for any reason whatever, then the settlement contained here is shall become null and void to be or no consequences and it will be governed the original terms and condition। मतलब यहाँ पर ये बताया गया है कि अगर जो ऊपर टर्म्स एंड कंडीशन बताई गई है उस डेट तक उनको पैसा नहीं मिलता है, तो जो भी कंडीशंस थी इस सेटलमेंट अमाउंट सेटलमेंट के करते टाइम इस अकाउंट पे, वो फिर से वो नल एंड वॉइड हो जाएंगी, और जैसे पहले उनका प्रीवियस आउटस्टैंडिंग था, उनके ऊपर ड्यूज था, वो सब कुछ प्रॉपरली इनके ऊपर फिर से स्टार्ट हो जाएगा। ये चीज़ में दोस्तों बताई गई है। इसके अलावा दोस्तों एक चीज़ और देखिएगा यहाँ पे अपॉन, ये इस लाइन में पढ़े, इस लाइन में आप पढ़िएगा, इस लाइन में आप पढ़िएगा, upon fulfillment, fulfillment of the settlement as per the terms and conditions laid down in the settlement letter, the status of your loan account will be updated in the appear in CIBIL or any other loan account information company has settled or post write off settled with nil outstanding. यहाँ पर ये बताया गया कि जब ये सेटलमेंट कंप्लीट हो जाएगा तो इसके बाद इनके सिबिल में जो शो करेगा कंपनी की तरफ से जो लोन अकाउंट में शो किया जाएगा, सेटल्ड शो किया जाएगा या फिर पोस्ट राइट ऑफ सेटल्ड किया जाएगा, जिसमें कि इनका आउटस्टैंडिंग नील कर दिया जाएगा basically. As per the relevant guidelines laid down by the Reserve Bank of India, such update may take 45-60 days to reflect in your CIBIL credit bureau report. Please note this update as some adverse impact. मतलब यहाँ पर ये चीज़ बताइए कि RBI guidelines के अकॉर्डिंग जब ये सेटलमेंट इनका हो जाएगा तो इनके सिबिल में जो रिपोर्ट शो करेगा, जो कि उन्होंने बताया सेटल और पोस्ट रिटर्न ऑफ, ये 45 टू 60 डेज में रिफ्लेक्ट करेगा इनके सिबिल रिपोर्ट में, जो कि आ, इन पे सिबिल पे एडवर्स इंपैक्ट करेगा, जो कि यहाँ पर ये साफ साफ इन्होंने लिखा हुआ है, क्योंकि सेटलमेंट कराना अच्छी बात नहीं होती, जिसकी वजह से ये चीज़ बताई गई है। और इसमें ये चीज़ साफ साफ लिखी गई है, यहाँ पर एक चीज़ देखिएगा कि by credit info companies and may affect your future credit borrowing opportunity. मतलब यहाँ पर ये चीज़ साफ साफ बताइए कि जब आपके सिबिल में ये सेटलमेंट अपडेट हो जाएगा 45 टू 6 डेज के भीतर, तो उसकी वजह से आपका फ्यूचर में जो आप उधार लेने की अपॉर्चुनिटीज है वो कम हो सकती है, वो इफेक्ट हो सकती है। उसके बाद आप देख सकते हैं kindly sign in hand over duplicate letter of intent, मतलब यहाँ पे चीज़, उसके बाद तो फॉर्मेलिटी है कि आप साइन करके इसको रिसीव कर लीजिएगा, स्टैंप लगा हुआ है, डेट पड़ी हुई है। तो ये दोस्तों आपका Dhani Loan का ऐप का या फिर Indiabulls, Indiabulls loan app, Indiabulls loan का सेटलमेंट लेटर है, जो कि मैंने अभी आपको दिखाया है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको मेरा आज का Video पसंद आएगा। चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। जिन लोगों ने कमेंट करके बता दिया कि उनको किस बैंक का सेटलमेंट लेटर चाहिए, बहुत जल्दी उनका भी सेटलमेंट लेटर बहुत जल्दी आने वाला है।